नमस्कार फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल civilization में। ये जो वीडियो हमने लिया है, ये लिया है कि जो हम मकान के अंदर एक रूम में जो हम plaster करते हैं तो उसकी एरिया हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। यदि मुझे जो है एरिया के हिसाब से, square feet के हिसाब से यदि पेमेंट करना हुआ तो हम उसको कैलकुलेट करके कैसे देंगे, कैसे उसकी नपती करते हैं, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये हमारा रूम है पंद्रह बाई दस का। ये इनर पोर्शन हमने लिया है, पंद्रह फीट इनर टू इनर है और ये ग्यारह फीट इनर टू इनर है। इसमें एक डोर है और दो विंडो हैं। जो अपना डोर है वो सेवन बाई थ्री का है, यहाँ हमने ले लिया है। जो विंडो है वो थ्री बाई थ्री के हैं, दोनों W one and W two दोनों हैं। और जो हमारी हाइट है, इनर हाइट है, वो दस फीट की है, ten point one six feet की, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अब इसको हम कैसे निकालेंगे, हम सिर्फ समझाने का प्रयास करेंगे, वीडियो थोड़ा लंबा होगा। तो इसमें हम पहले क्या करते हैं कि जो अपनी चारों दीवार हैं, ठीक है, ये अपनी दीवार एक हो गई, इसको हम दे देते हैं डिनोशन, ए डिनोट कर देते हैं। इस वाली दीवार को हम बी दे देते हैं, इस वाले दीवार को हम सी दे देते हैं, और ये हमारी चौथी दीवार रही, इसको हम डी दे देते हैं। और ये जो अपना पार्ट रहा, जो छत वाला पार्ट है, इसको हम ई पार्ट दे देते हैं, ठीक है। इसको हम पांच पार्ट में निकालेंगे, फिर लास्ट में पांचों पार्ट को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। सबसे पहले हम ए पार्ट लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लेते हैं पार्ट ए। पार्ट ए में हम देख रहे हैं कि हमारी जो ये वाली, सिर्फ ये दीवार लेना है। अब जब हम ये दीवार लेंगे तो आपको पता है कि जो एरिया निकलती है <clears throat> plaster अपना square feet या स्क्वायर मीटर में होता है, और एरिया भी हमारी स्क्वायर में निकलती है, स्क्वायर फॉर्म में। तो ये जो हमारी दीवार है ये वाली, <clears throat> सिर्फ हम इसको पहले कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो ये जो अपनी पार्ट ए में हमको ज़रूरत पड़ेगी किसकी, सिर्फ लेंथ की और हाइट की, ठीक है। तो हमारी जो लेंथ है वो है पंद्रह फीट, तो इसको अपन क्या करेंगे, लेंथ हमारा कितना है, तो लेंथ है हमारा पंद्रह फीट, और जो हाइट है, ठीक है, हाइट है ten point one six feet, ठीक है, ये, ये लिया है मैंने। तो ये हुआ हमारा ten point one six feet. इसकी जब हम एरिया निकालेंगे तो एरिया होती है लेंथ मल्टीप्लाई बाय हाइट, ठीक है। तो ये हो जाएगा फिफ्टीन फीट into ten point one six feet. जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इसकी जो एरिया आएगी वो आएगी one five two point four feet square. ठीक है, ये हमारा जो है ए का एरिया है, पार्ट ए का जो एरिया आया है वो आया है इतना। ठीक, अब अपन ये हमारा फर्स्ट पार्ट जो अपनी ये दीवार थी, ठीक है, इस दीवार, इस वाले दीवार का जो अपना टोटल प्लास्टर का एरिया आया वो इतना आया। अब जो अपना पार्ट बी है ये दीवार, ठीक है, तो अपन देख लेते हैं पार्ट बी का। पार्ट बी का अपन कैसे क्या करेंगे, एक बार अपन इसको भी देखते हैं। ठीक है, जो हमें हमारी दीवार है पार्ट बी की, इसकी जो लेंथ है वो हमने लिया है ग्यारह फीट। कितना लिया है पार्ट बी में? तो चौड़ाई प्लाट की हमारे कितनी है, रूम की चौड़ाई है ग्यारह फीट। ठीक है, तो जो इसकी हम लेंथ कैलकुलेशन करेंगे तो लेंथ में हमारा कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा ग्यारह फीट। ठीक है, और इसकी जो हाइट है वो हाइट ऑलरेडी जो है बता चुका हूँ मैं कि हाइट है ten point one six feet, वो हर जगह सेम रहेगी, एक रूम पांच जगह जिग जैग में तो रहेगा नहीं। ठीक है, तो अब जो है ये जो हाइट है वो हमने लिया है ten point one six feet. तो जब हम इसकी एरिया निकालेंगे तो एरिया अपनी कितनी आ जाएगी, एल इंटू एच। तो एरिया निकली अपनी ग्यारह multiply by ten point one six. ठीक है, तो इसकी जो एरिया हम निकालेंगे वो एरिया हमारी आ जाएगी one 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 sorry one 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 point seven six, क्योंकि ए क्या है, ये फिट में है, तो one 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 seven six feet का स्क्वायर। ये हमारी एरिया आ गई बी की, ये हमारी एरिया आ गई बी की। ठीक है, ये अब जो है इसमें क्या है, जो पार्ट बी है इसमें हमारा डोर है, क्या है, डोर है। तो जो डोर है वो उसको, उसका जो डायमेंशन है वो है सेवन इंटू थ्री का। अब इसमें हम क्या करेंगे, पार्ट बी में डोर निकालेंगे।
तो डोर में जो लेंथ दिया हुआ है वो दिया हुआ है सेवन का, और जो हाइट दी हुई है वो दिया हुआ है थ्री, ठीक है। तो अपन क्या करेंगे कि जो इसकी एरिया निकालेंगे तो एरिया में तो फार्मूला वही लगेगा एल इंटू एच, तो ये टोटल आ जाएगा अपना स्क्वायर फीट का ट्वेंटी वन स्क्वायर फीट, इसकी एरिया डोर की, ये है डोर की area twenty one square feet, ठीक। अब पार्ट बी का जो एरिया लास्ट कैलकुलेशन जो अपना पार्ट बी का आया, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, डोर माइनस हो जाएगा, है ना, क्योंकि जो डोर वाले पार्ट में हम क्या करते हैं कि डोर वाले पार्ट में हम प्लास्टर, भैया वो तो पूरी ओपन हो जाती है, तो डोर वाले में प्लास्टर हमको करना नहीं रहता, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि जो अपना पार्ट बी का निकालेंगे एरिया, उसमें क्या करेंगे, डोर माइनस कर देंगे। तो जब डोर माइनस करेंगे तो अपनी जो एरिया आई है वो कितनी आई थी, एक सौ ग्यारह दशमलव सात छः माइनस इक्कीस, ठीक है। तो जो अपना पार्ट बी का जो एरिया आया है इसमें हम इतना जब माइनस करेंगे, एक सौ ग्यारह दशमलव सात छः में जब हम इक्कीस माइनस करेंगे तो ये आएगा नब्बे दशमलव सात छः फीट का स्क्वायर, ठीक है। ये अपना एरिया आया पार्ट बी का। जो अपनी दूसरी दीवार है, ये वाली दीवार पार्ट बी, इसमें हमको इतनी एरिया प्लास्टर करने के लिए मिलेगी। अब अपना सेकेंड पा-, थर्ड पार्ट क्या है, सी, जो अपनी दीवार है वो सी है, ठीक है। तो आइए पार्ट सी का भी देखते हैं, इसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। पार्ट सी, पार्ट सी में अपनी जो दीवार की लेंथ है वो है पंद्रह फीट, ये रहा, ये पार्ट सी दीवार अपनी ये है। तो इसमें क्या है, पार्ट सी में दीवार की जो लेंथ है वो तो हमारी पंद्रह फीट है, ठीक है। हाइट इसमें कितनी है, तो हाइट तो हर जगह सेम रहेगी क्योंकि रूम जिग जैग में नहीं रहेगा, तो ये तो यही है टेन पॉइंट वन सिक्स, तो ये रहा ten point one six feet. ये माफ़ कीजिएगा कहीं कहीं मैंने डाई में वो नहीं लिखा है, हर जगह फीट में है, सारी वैल्यू सारी यूनिट फीट में है, है ना, जहाँ पे नहीं लिखा है उसको आप एज्यूम कर लेंगे। तो ये जब हम इसकी एरिया निकालेंगे तो इसकी एरिया हमारी होती है length into height is equal to fifteen into ten point one six, सारी वैल्यूज फिट में हैं, ठीक है। तो ये जब हम इसका एरिया निकालेंगे fifteen into ten point one six, तो ये आएगा one five two point four feet का स्क्वायर। ये आ गया इसका एरिया, किसका, पार्ट सी का। अब पार्ट सी में मैं देख रहा हूँ कि पार्ट सी में हमारे एक और है, क्या है, विंडो, ठीक है। और जो विंडो है वो विंडो की जो डायमेंशन है वो थ्री बाई थ्री की है। तो अब आइए पार्ट सी से विंडो निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो जब हम विंडो निकालेंगे पार्ट सी से डब्लू वन, तो डब्लू वन की जो लेंथ है वो है थ्री और जो इसकी हाइट है वो भी है थ्री, ठीक है। तो जब हम विंडो की एरिया निकालेंगे तो एरिया अपनी कितनी आ गई, एल इंटू एच। ये सारी वैल्यू फिट में है, लास्ट बार एक बार और बता रहा हूँ मैं। तो ये टोटल आएगा नाइन फीट का स्क्वायर। ये जो अपना डब्लू एन वन का एरिया आया, एरिया ऑफ डब्लू वन, वो आया नाइन फीट का स्क्वायर, ठीक है। अब जो हमारा, जो हमारी दीवार की एरिया आई थी, ठीक है, तो जब हम एरिया या पार्ट सी निकालेंगे, ठीक है, क्या करेंगे, एरिया ऑफ पार्ट सी, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे कि जो टोटल एरिया अपने दीवार की आई थी, टोटल एरिया हमने जो दीवार का कैलकुलेट किया था वो हमने किया था ये, है ना, एक सौ बावन दशमलव चार, उसमें से हम विंडो की एरिया क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो क्या आया था ये एक सौ बावन दशमलव चार माइनस नाइन, तो एक सौ बावन दशमलव चार माइनस नाइन करेंगे जब हम, तो एक सौ बावन दशमलव चार माइनस नाइन, तो इसकी जो एरिया आई, एरिया ऑफ पार्ट सी, ठीक है, जो टोटल कैलकुलेट हुई वो हुई हमारी एक सौ तिरालीस दशमलव चार फीट का स्क्वायर, एक सौ तिरालीस दशमलव चार स्क्वायर फीट, ठीक है। ये हमारी पार्ट सी की एरिया निकल गई। मतलब ए बी सी तीन पार्ट की एरिया हमने निकाल लिया, इसका निकाल लिया, इसका निकाल लिया, इसका निकाल लिया, अब बचा डी, ठीक है। आइए डी का भी देखते हैं। तो अब जो डी की एरिया अपन को निकालनी है, हम्म, पार्ट डी, पार्ट डी में जो है ये वाला पार्ट है अपना, ये वाली दीवार हमको पार्ट डी में मिली है। तो ये इसकी जो लेंथ है वो कितनी है, ग्यारह फीट की है। डायरेक्टली हम सीधे लिखेंगे लेंथ इज इक्वल टू ग्यारह फीट, ठीक है। हाइट ऑलरेडी आप लोगों को बता दिए हैं कि हाइट एज्यूम की गई है ten point one six feet, तो हाइट अपनी कितनी आ जाएगी, ten point one six feet, ठीक है। तो जब हम इसकी एरिया निकालेंगे तो ये एरिया में क्या आ जाएगा, directly eleven into ten point one six. तो जब हम इसको निकालेंगे तो eleven into ten point one six, इसका जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा one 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 point seven six, square feet, ठीक है। ये आ गया पूरे दीवार की एरिया। अब इस दीवार में हमारी एक विंडो भी है, क्या है? विंडो, खिड़की, ठीक है। खिड़की के डायमेंशन दोनों की हमने एक ही रखा है, दोनों की अलग-अलग भी हो सकती हैं। और दूसरी चीज़, इस रूम में मैंने एक चीज़ और नहीं लिया है, वेंटिलेटर, ठीक है। तो वो जो यदि वेंटिलेटर आपने लिया तो वेंटिलेटर भी उसमें से माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो ये थ्री बाई थ्री की खिड़की है, थ्री बाई थ्री हम इसमें क्या करेंगे, विंडो भी निकालेंगे, जो हमारा विंडो टू है। तो जब हम विंडो टू की एरिया निकालेंगे इसमें से, तो ये क्या हो गया, विंडो टू में लेंथ उसकी है थ्री फीट और उसकी हाइट भी है थ्री फीट। जब हम इसकी एरिया निकालेंगे तो ये हो जाएगा L into H is equal to क्या हो गया, नाइन फीट का स्क्वायर, ठीक है। तो जब हम एरिया ऑफ पार्ट डी निकालेंगे तो क्या होगा, टोटल एरिया में से जो विंडो की एरिया है माइनस हो जाएगी। तो एरिया ऑफ पार्ट डी, ठीक है, area of part D is equal to one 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 point seven six minus nine. जब हम इसको निकालेंगे, सॉल्व करेंगे, तो एरिया ऑफ पार्ट डी अपना आ रहा है one zero two point seven six square feet, seven six square feet area of D, ये फाइनल निकला। अब अपने पास एक एरिया और है जो इस फिगर में हमने लिया था, ये भी ले लिया, ये भी ले लिया, ये और ये, चार पार्ट निकल गए। अब अपन को छत बचा हुआ है, ठीक है, इनर पोर्शन, छत का इनर पोर्शन। तो आइए एरिया आप पार्ट ई भी निकाल लेते हैं, है ना। तो अपन लेते हैं पार्ट ई, इसको कैसे निकालेंगे। अब छत की जो लंबाई चौड़ाई रहती है वो दीवार से बाहर तो भागेगा नहीं, जो अपनी दीवार है वही उसकी डायमेंशन कहलाएगी, क्योंकि जो, अ, नीचे डायमेंशन रहती है वही छत की डायमेंशन रहती है। तो नीचे है हमारा पंद्रह बाई ग्यारह का मतलब छत भी हमारा पंद्रह बाई ग्यारह का ही रहेगा, ठीक है। अब उसमें तो ना वेंटिलेटर है ना खिड़की है, ओपन तो है नहीं, वो तो पूरा क्लोज रहता है छत। तो अपन क्या करेंगे, ये जो लेंथ है वो इसकी क्या है छत की पंद्रह फीट, ये पंद्रह बाई ग्यारह का जैसे ही लोअर पोर्शन है वैसे ही अपर पोर्शन है, ठीक है। तो जो अपनी छत है वो ग्यारह बाई पंद्रह की है, ठीक है। तो जब हम इसकी एरिया निकालेंगे तो लेंथ इसकी हम कितना ले लेंगे, पंद्रह फीट, ऑलरेडी डायमेंशन दी हुई है। हाँ, और इसकी जो है जो विड्थ है वो कितना ले लेंगे, लंबाई चौड़ाई है इसमें, तो इसमें हम ले लेंगे ग्यारह फीट। इसकी जब हम एरिया निकालेंगे तो कितना आएगा, fifteen multiply by eleven feet का स्क्वायर इक्वल टू, तो जब हम एरिया मल्टीप्लाई कर देंगे इसमें तो ये कितना आ जाएगा, one sixty five, one sixty five feet का स्क्वायर। ये आया एरिया ऑफ पार्ट ई, ठीक है, ये आ गया एरिया ऑफ पार्ट ई एक सौ पैंसठ square feet. जो छत अपनी प्लास्टर के लिए मिलेगी हमको वो इतने square feet मिलेगी। अब ये तो हमने टुकड़े टुकड़े में विभाजन करके इसको हमने निकाला। अब अपन को क्या करना है, अपन को टोटल एरिया चाहिए। तो टोटल एरिया के लिए हम क्या करेंगे, जो पार्ट ए में हमने लास्ट कैलकुलेशन निकाला, पार्ट बी में जो लास्ट कैलकुलेशन निकाला, पार्ट सी का लास्ट कैलकुलेशन निकाला और पार्ट डी का, ला, का इसका लास्ट निकाला और जो ई का, ठीक है, इन पांचों फेस को इकट्ठा करके अपन जोड़ देंगे। ठीक है, जो एरिया निकलेगी वो एक रूम की फाइनल एरिया, इस डायमेंशन के रूम की फाइनल एरिया निकलेगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं, ये भी देख लेते हैं कि टोटल कितना आ रहा है। तो अपन को कुछ भी नहीं करना है, जो एरिया अपन की आई है A plus B plus C plus D plus E, ठीक है, इसको अपन को पांचों को जोड़ देना है टोटल एरिया, तो इसमें से हमारी टोटल एरिया आ जाएगी। ठीक है, टोटल एरिया के लिए जब हम पांचों को जोड़ेंगे तो पहला कितना आया था, पहला अपना आया था एक सौ बावन दशमलव चार, ठीक है, पहला आया था one fifty two point four feet का स्क्वायर प्लस सेकंड हमारा आया था नाइनटीन पॉइंट सेवन सिक्स, जिसमें हमने डोर क्या किया था, बाहर कर दिया था, तो ये कितना आया था nineteen point seven six feet का स्क्वायर। थर्ड कितना आया था, तो थर्ड आया था अपना वन फोर थ्री, जिसमें हमने डब्लू वन निकाला था, विंडो वन बाहर कर दिया था, वन फोर थ्री फीट का स्क्वायर। ठीक है, इसके बाद हमने फिफ्थ में, फोर्थ में क्या निकाला था, इसमें भी हमने डब्लू टू बाहर किया था, one zero two seven six feet का स्क्वायर। और जो हमारा छत आया था वो आया था एक सौ पैंसठ square feet. ठीक है, तो ये जो हमारी टोटल एरिया आई यहाँ से, जो हमारी टोटल एरिया आई इस रूम की, वो आ रही है छः सौ पचपन पॉइंट थ्री टू square feet, ठीक है। ये जो टोटल एरिया, मतलब यदि हम टोटल एरिया की बात करें कि हमको कितने स्क्वायर फीट में क्या करना है, पुट्टी करवाना है या जो है प्लास्टर करवाना है, तो वो हमको टोटल छः सौ, ये चौवन है, माफ़ कीजिएगा, छः सौ पचपन स्क्वायर फीट में हमको प्लास्टर करवाना है यदि इस डायमेंशन का रूम रहा, ठीक है, जिसमें खिड़की इसी डायमेंशन की रही जो हमने निकाला है, डोर जो है थ्री बाई सेवन का ही रहा, तो अपने पास जो एरिया आ रही है वो आ रही है six five five square feet, ठीक है, एक रूम में इस डायमेंशन के पंद्रह बाई ग्यारह का जो रूम है उसमें जो हम प्लास्टर करेंगे तो ये एरिया आएगी स्क्वायर फीट में, ठीक है, जहां हमको प्लास्टर कराना है। इसमें एक दो चीज़ हमने नहीं ली है। यदि आप हॉल पर्पस से बनाते हैं, या हो सकता है यहाँ पे एक विंडो और आए, है ना, या हो सकता है ये विंडो गायब हो जाए, या हो सकता है वेंटिलेटर रहे इसमें, ठीक है। तो जो वेंटिलेटर रहेगा, वेंटिलेटर की स्थिति ये होती है कि बहुत बड़ा नहीं होता है, वो जो है एक फीट बाई दो फीट या आधा फीट बाई एक फीट का रहता है, वो ज़्यादा नहीं रहता वेंटिलेटर, ठीक है। तो उस हिसाब से उस एरिया को आप कैलकुलेट करके उसको आउट करना पड़ेगा जिस भी दीवार में रहेगी। जैसे इस वाल में अपने आ गई तो इस वाल में क्या करेंगे, टोटल एरिया कैलकुलेट करेंगे। कैलकुलेट करने के बाद हम उसको क्या करेंगे, आउट करेंगे, ठीक है। तो यदि एक फीट बाई दो फीट का रहा, उसकी एरिया आप निकालेंगे, उस हिसाब से इससे माइनस करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूँ कि वीडियो समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। जो चीज़ें इसमें समझ में न आए वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।